कुमल सिंग जी इस वक्त बारतनता पाटी समय साथ जुड़ चुकी हैं कुमल सिंग जी बारतनता पाटी के हर नेता का बयान था 48 या उससे जादा किसी भी कीमत पर कम नहीं तो ये बताईए कि आज जो अभी तक रुजान सामने आ रहे हैं पारतनता पाटी 16 सीटों पर बढ़त बनाए हुए है तो क्या आपको उमीद है कि अगले दो घंटे में ये बढ़त 16 से बढ़कर 48 या 50 तक पहुच जाएगी जी बिल्कुल पूरी उमीद है और अभी तो 9 ही बज़े हैं आप पूरा दिन बाकी है आप धीरे धीरे देखेंगे दस साड़े दस ग्यारा बज़े के आसपास आपको नजर आता दिखेगा इस उमीद की वज़े क्या है जरा ये बता देजिए 40, 45, 50 आपको ये सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगे ने बिल्कुल हमें सोचना चाहिए भी नहीं ये सोचना आपको ही चाहिए भाजपा का काम है भाजपा की तो सरकार थी नहीं भाजपा ने ऐसा क्या किया जिसके वज़े से आपको लगता है कि 40, 50 सीटे आजाएंगी प्रधान मंतरी के नाम पर सीटे नहीं आती जी प्रधान मंतरी के काम पर सीटे आती है प्रधान मंतरी के काम पर तो राष्ट्रे चुनाओं में सीटे आएंगी कि दिल्ली के विज़ान सभा की चुनाओं में भी सीटे प्रधान मंतरी के काम पर आएंगी अगर ऐसा होता आप तब तो फिर स्थानी नित्रत्व की आवशक्ता बहुत जादा होती है लेकिन हमारे दिल्ली में सरकार ना होने के बावजूद भी हमारे MPs के थूँ जो भी काम हुआ है जितना भी work हुआ है वो काबिले तारीफ है क्यों मिनिसिपालिटी ने क्या गलत काम किया आप बिल्कुल कुछ नहीं पूरे शहर में कच्ड़े काम बार पड़ा रहता था और लगतार हम लोग इस तरह की खबरे दिखाते रहते थे लेकिन उसके बारे में कोई चर्चा नहीं होते ही कहीं पर अगर मना वस्केतार की वज़े से रुका है और में में किया सिर्फ हमारे ही है आपको खता याद है लाइंड फिल पर अभी हटाने का काम शुरू हुआ है कौन अब बताएं और सीलिंग की बात किस ने कही लोगों को लेकर जो तमाशा हो रहा है वो किसकी बज़े से उगा रहा है M.C.D. के थुरू ही तो हो रही है सिलिंग की बात M.C.D. ने तो कहीं निए चली आगे बढ़ते अजय के बात M.C.D.